गाइस आप जब भी ओपन करते हैं Snapchat को तो यहाँ पे ये error आ जाता है, to use Snapchat please allow access to your camera, Snapchat can not take photos and videos without this permission. तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। अगर आपको ये video पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो गाइज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको ओपन करना है सेटिंग्स को। तो ये है सेटिंग्स ऐप, मैं इसको ओपन करता हूँ। सेटिंग्स को आप ओपन करना, फिर दोस्तों आप ऐसे नीचे आना। जैसे आप नीचे आओगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का, ये आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पे ऐप्स वाले ऑप्शन पे टच कर देना। इसके अंदर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पे दोस्तों आपके फ़ोन के सभी ऐप आ जाएंगे। इसमें दोस्तों आपको ढूंढ लेना है Snapchat कहाँ है, तो मैं देख लेता हूँ, ये रहा। आप चाहो तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। अभी हम Snapchat पे क्लिक करेंगे। गाइस जैसे ही आप Snapchat पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पे ऊपर ही आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप परमिशंस का, ये आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पे ऐप परमिशंस पे क्लिक कर देना। क्लिक करते ही आप नीचे आएंगे, यहाँ पे not allowed में आपको कैमरा का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे कैमरा पे टच कर देना। गाइस वो प्रॉब्लम इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पे कैमरा को जो परमिशंस होता है वो अलाउ नहीं होता है। तो अभी इस परमिशंस को आप चालू कर देना, वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा allow only while using the app, okay. तो आप इसको टिक कर लेना, इसको टिक करना। एंड गाइज आप यहाँ पे बैक आना, यहाँ पे अलाउड में आप देख सकते हो कैमरा का परमिशन जो है वो चालू हो चुका है। बस आपको सिर्फ इतना ही करना है, आपको सिंपल आना है बैक, ओके। बैक आने के बाद अब आप ओपन करेंगे Snapchat को। मैं ओपन किया तो गाइस अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे ओपन हो गया और यहाँ पे कोई भी error नहीं है। यहाँ पे मेरे फ़ोन का जो कैमरा है वो भी यहाँ पे ओपन है, है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो, ओके। तो अभी गाइस जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरीके से वो जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। गाइस इस तरीके से अगर आपके भी Snapchat में वो error आ रहा है, please allow access your camera वाला, है ना, तो उस error को आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको ये video पसंद आए हो तो लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों आज की इस video को यहीं पे एंड करते हैं और मैं आपसे मिलूंगा ऐसी नई एक्साइटिंग यूजफुल video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।